नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। तो आज हम लोग जा रहे हैं मौसी जी लोगों के यहाँ। तो चलिए आपको भी ले चलती हूँ और दिखाती हूँ कि उन्होंने क्या क्या नई नई कलाकारी की है अभी। आ, कुछ टाइम पहले भी मैंने आपसे एक वीडियो शेयर की थी जिसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें दिखाई थी, उन्होंने क्या क्या चीज़ें बनाई थी, बहुत ही यूनिक यूनिक। और आप में से काफ़ी व्यूअर्स ऐसे भी होंगे मेरे जिन्होंने पहले नहीं देखा होगा वो चीज़ जिन्होंने सारी चीज़ें बनाई थी। तो चलिए ले चलती हूँ आपको दिखाती हूँ। जो लोग प्लांट लवर्स हैं उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी वीडियो। तो चलिए चलते हैं और ले चलती हूँ मैं आपको।
तो देखिए हम लोग पहुँच चुके हैं और आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर सा गार्डन, उनका ये बहुत ही प्यारा सा गार्डन है और काफ़ी बड़े एरिया में है। मैं अभी यहाँ पे पूरा कैप्चर नहीं कर पा रही हूँ, पीछे की साइड भी है। तो ये देखिए आप फ्रंट में जो देख रहे हैं ये उन्होंने पुराने पड़े हुए जो शूज़ थे उसमें भी ये कलाकारी की हुई है और इसमें भी प्लांट्स लगाए हुए हैं। देखिए कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रखी है और कितने सुंदर लग रहे हैं ये। और ये भी देखिए, ये भी बॉटल जो है तो इसमें भी ये किया हुआ है, जो कैंस होती हैं ना प्लास्टिक की, तो उसमें ये किया हुआ है ताकि उसमें भी प्लांट्स लगा लगाया जा सके। अभी लगाया नहीं है, अब लगाएंगे। और ये देखिए और भी बहुत सारे Planters हैं यहाँ पर और देखिए बहुत ही प्यारे प्यारे फ्लावर्स भी हैं। ये ऊपर जो आप वाइट Planters देख रहे हैं, नीचे ये वाइट और रेड देख रहे हैं, ये भी बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। और इनकी मैं आपको ख़ास बात बताती हूँ जो मुझे सबसे अच्छी लगी, की नई कलाकारी और मुझे बहुत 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 ही ज़्यादा पसंद आई, क्योंकि जैसे ही मैं एंटर मैंने किया गेट से तो सीधे इन पे मेरा ध्यान गया, क्योंकि ये दूर से बहुत ही चमक रहे थे और बहुत ही शाइन कर रहे थे।
क्योंकि ये मौसी जी की
तो मैंने उनसे यही पूछा कि ये आप पेंट कहाँ से लाए, ये वाला पेंट जो है ये बहुत ही ब्राइट सा लग रहा था। और क्योंकि मैंने भी काफ़ी बार ढूंढने की कोशिश करी इस टाइप का पेंट, पर मुझे मिला नहीं। तो मैंने उनसे थोड़ा डार्क हो जाता है और इससे भी थोड़ा लाइट में आ जाता है, पर इस तरीके का ये तो बहुत ही सुंदर लग रहा था। तो मैंने वही उनसे पूछा कि आप कहाँ से लाए, क्योंकि एकदम से आ, मतलब ये इतना कैची था आ, जो ये Planters, ये मतलब जो ये कलर है वो उन्होंने मतलब सीधे अपनी ओर मतलब अट्रैक्ट किया जैसे ही मैं एंटर हुई। तो इसलिए मैंने उनसे यही पूछा कि आप ये पेंट कहाँ से लाए जो ये रेड ये सब किया हुआ है। तो चलिए ये मैं सीक्रेट रिवील कर देती हूँ। और उन्होंने भी बहुत ही मुस्कुराते हुए मुझे जवाब दिया कि ये जो है ये पेंट नहीं है, ये जो पुरानी लेगिंग होती है जो फीमेल वेयर करती हैं सूट के साथ जो पजामी पहनते हैं, तो ये पुरानी पड़ी हुई लेगिंग होती है, तो उनका यूज़ करके ये बनाया हुआ है। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये। और तो ये पुरानी रही होगी और इस तरीके से उन्हें कट करके और ये Planters के बाहर से कवर लगा दिया है और इतना सुंदर लग रहा है ये, बहुत ही प्यारा लग रहा था। देखिए आप देख ही रहे होंगे, बहुत ही सुंदर लग रहा था। ये रेड वाले तो बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। और इस तरह से देखिए उन्होंने पुरानी जो वेस्ट चीज़ थी उन, उनका कितना अच्छा यूज़ किया है। और ये वाइट वाले भी वही हैं जो वाइट लगी रही होगी, तो वो लगाई हुई है। तो तो देखिए पेंट भी नहीं लाना पड़ा नया और जो पुरानी पड़ी हुई चीज़ थी वो भी यूज़ में आ गई और दिखने में भी बहुत ही सुंदर लग रही थी, बहुत ही प्यारी। तो हम लोग भी या आप लोग भी इस तरह से यूज़ कर सकते हैं जो पुरानी चीज़ें होती हैं, पुराने कपड़े होते हैं उनका। और देखने में भी बहुत ही खूबसूरत लगता है और और काम में भी आ जाता है। और देखिए पैसे भी बच गए फ्री में, एकदम बेहतरीन पेंट भी मिल गया, इतना सुंदर। तो ऐसे ही वो और भी अभी तो उन्होंने कम ही Planters में ये किया हुआ है, अभी और भी Planters में ये करेंगे। जो पुरानी पुरानी लैगिंग होती है तो उनसे इस तरह से हम अपने Planters को बहुत ही सुंदर खूबसूरत लुक दे सकते हैं। तो हम अलग अलग कलर्स की लेगिंग का यूज़ कर सकते हैं। कितनी बार ऐसे ही ऐसी वो पड़ी रह जाती हैं, पुरानी जो होती हैं, या फिर हम ऐसे ही फेंक देते हैं उन्हें। तो देखिए फेंकने के बजाय हम इस तरह से उनका यूज़ कर सकते हैं और पैसे भी बचा सकते हैं। तो ये इंडोर के लिए भी बहुत ही अच्छा आइडिया है कि आप जैसे छोटे छोटे से Planters हम इंडोर भी रखते हैं तो उनके लिए भी बहुत ही परफेक्ट आइडिया है कि ये हम जो लेगिंग होती है पुरानी तो उनको
इस तरह से हम उन Planters को कवर कर सकते हैं ताकि वो और भी खूबसूरत दिखे।
और ये देखिए, ये पुराने जो पड़े हुए टायर्स होते हैं, ऐसी वेस्ट जो होते हैं, उनमें लगा रखे हैं प्लांट्स। और ये देखिए, ये पुरानी साइकिल है जो वेस्ट थी और इसमें इस तरीके से इन्होंने प्लांट्स लगाए हुए हैं, कितने सुंदर लग रहे हैं देखिए। पूरा परफेक्ट यूज़ किया हुआ है चीज़ों का। और ये देखिए, ये आजकल मौसी जी ने जो ये रोप आती है वो ख़रीद के लाए और इस तरह से जो हैंग मतलब इस तरह से हैंग कर दिया है अपने Planters तो ताकि थोड़ा ये ड्यूरेबल भी रहे। मतलब कि जैसे तूफ़ान वगैरह आता है, आजकल बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था हम लोगों का और सभी लोगों का हुआ था क्योंकि तूफ़ान बहुत ज़्यादा इस बार आया था और बारिश वारिश काफ़ी ज़्यादा हुई थी। तो ये Planters वगैरह सब इधर उधर गिर गुर के टूट गए थे, प्लांट्स ख़राब हो गए थे। ये जो हैंगिंग में आप देख रहे हैं ये भी टूट के इधर उधर गिर गए थे। तो देखिए इस तरीके से ये अब बांधे हुए हैं ताकि इनके गिरने के चांसेस कम रहे, क्योंकि तूफ़ान वगैरह आता ही रहता है, बारिश बारिश वारिश आती रहती है। तो अब इनके चांसेस काफ़ी कम हो गए हैं कि ये जो Planters हैं ये इधर उधर खिसकेंगे या गिरेंगे। तो ये अब इस तरीके से बाँध दिए हैं, तो आप भी इस तरीके से अपने हैंगिंग Planters को हैंग कर करा सकते हैं। और ये देखिए कुछ टायर्स ये भी हैं और पूरे स्टोन्स से भी पूरा सजाया हुआ है अपना गार्डन।
और ये देखिए, ये दही के जो प्लास्टिक के कंटेनर्स होते हैं उसमें भी ये इमोजीज वगैरह बनाए हुए हैं और कितने प्यारे लग रहे हैं। ये इतनी सुंदर फ्लावरिंग हो रखी है अभी इसमें।
ये भी, ये कंटेनर्स भी अभी तैयार हो रहे हैं वैसे। और ये भी कुछ बन रहा है अभी, अभी पूरा बना नहीं है बट आधा अधूरा है अभी। और ये देखिए टायर्स हैं और ये प्लास्टिक के कंटेनर्स और पुरानी पड़ी हुई बकेट्स, सब कुछ का अच्छे से अच्छा यूज़ किया हुआ है। ये साइकिल देखिए बहुत ही प्यारी लग रही है और छोटे-छोटे से प्लास्टिक के कंटेनर्स भी हैं और फ्लावरिंग तो सब में ही बहुत ही अच्छी हो रखी है, आप देख ही रहे होंगे।
प्लांट्स भी काफ़ी अच्छे हो रखे हैं सारे।
और ये देखिए कैक्टस तो बहुत ही सुंदर लगता है। और ये देखिए स्टोन्स भी हैं, स्टोन्स भी लगाए हुए हैं, उसमें भी पेंटिंग की हुई है और काफ़ी सारे चीज़ें लगाई हुई हैं। ये भी स्टोन्स से डेकोरेट किया हुआ है सारा। वो आप सामने देख रहे होंगे प्लास्टिक की जो बकेट है उसमें पेंट किया हुआ है बहुत ही अच्छे तरीके से, उसको सजाया हुआ है। और ये देखिए ये भी लेगिंग है, तो ये भी Planters जो छोटे छोटे Planters हैं उनको कवर किया हुआ है। और दूर से तो कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि ये पेंट नहीं है, ये ऐसे कपड़ा है। तो दिखने में तो बहुत ही सुंदर लगते हैं ये, और आप भी अब ट्राई कीजिएगा ज़रूर ये लेगिंग वाला आइडिया। और ये देखिए ये खुद से ही बनाया हुआ है मौसी जी ने और कितना सुंदर लग रहा है। ऐसे उन्होंने बहुत सारे Planters बनाए हुए हैं सीमेंट से। ऐसे तो आ, मेरी आ, जो मदर इन लॉ हैं उन्होंने भी बनाए हुए हैं काफ़ी सारे Planters, वो भी। तो वो Planters भी आपको ज़रूर दिखाऊंगी और उस पर भी एक दिन एक वीडियो बनाऊंगी कि किस तरह से उन्होंने जो Planters हैं वो बनाए हो बनाए हैं। तो आज हमें काफ़ी आइडियाज़ मिले देखिए अपने गार्डन को किस तरह से डेकोरेट करते हैं। और ये लेगिंग वाला तो मुझे बहुत ही पसंद आया क्योंकि इसमें इतनी मेहनत भी नहीं लगेगी और दिखने में भी अच्छे लगेंगे हमारे Planters और पुरानी चीज़ें भी यूज़ में आ जाएंगी। तो ये वाला आइडिया तो मुझे बहुत ही बेस्ट लगा। तो मैं तो ये वाला आइडिया ज़रूर ट्राई करने वाली हूँ, आप लोग भी कीजिएगा।
और ये ईंटों से इस तरह से ये छोटा सा मिनी गार्डन बनाया हुआ है और उसमें ये जो फ्लावर्स के ये सीड्स थे वो डाले गए थे। तो इस तरह से देखिए बहुत ही प्यारे लग रहे हैं, कितने खूबसूरत लग रहे हैं जब ये ब्लूम कर रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, stay safe. और वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए thank you so much.